दोस्तों स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो सभी भाइयों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। जल्दी से आप लोग एक बार क्लास से जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपने प्रश्नों को शुरू कर रहे होंगे। आशीष ठेला वाला नहीं भाई, वो पहले की क्लासेज हैं, वो जो है अब डाली जा रही हैं उस चैनल के द्वारा, ठीक है। ऐसी कोई बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अभी मैं अपने चैनल पे ही पढ़ाता हूँ, ठीक है। वो पुरानी क्लासेज हैं, उनके द्वारा अब वो यूट्यूब पर डाली जा रही है, ठीक है भाई। चलिए अब इधर ध्यान दीजिएगा, जैसा कि आपको पता है, जैसा कि आपको पता है दोस्त, हमारी जो क्लास है आज क्लास नंबर 22 है। इसके पहले हमारे 21 क्लासेस हो चुकी हैं। अगर आपने उस क्लास को नहीं देखा तो जाके एक बार देख लीजिएगा, विजिट कर लीजिएगा। पुरानी क्लासेस में भी बहुत बेहतरीन बेहतरीन प्रश्न हैं और शानदार तरीके से वहां पर उनका एक्सप्लेनेशन भी किया गया है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं दोस्त। थियरी का जो हमारा कोर्स है वो हमारे ऐप पर चल रहा है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और 6 फरवरी से क्लासेस शुरू हैं। जो क्लासेस हैं वो प्रीवियस आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी और जो क्लासेस अभी चल रही हैं उससे आप लाइव फॉर्म में जुड़ पाएंगे, ठीक है। फीस दोस्त बहुत कम है, live classes, recorded classes, PDF class notes आपको मिल जाएंगे। डाउट ग्रुप है, मॉक टेस्ट बहुत जल्दी मिलना शुरू हो जाएगा, फुल कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हम यहाँ पर देते हैं। अब आइए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपसे क्या पूछा भाई? पहला प्रश्न आपसे पूछा, निम्नलिखित में से कौन से एक मशीनिंग मशीन रीमिंग और टैपिंग जैसे कार्य करने के लिए प्रयोग की जाती है? बताइए भाई। बहुत सिंपल सिंपल प्रश्न है दोस्त, अगर आपने कहीं भी थोड़ा सा भी पढ़ा है तो आप इस प्रश्न का जवाब एकदम सही तरीके से दे रहे होंगे, ठीक है भाई। सभी को दोस्त, सभी को गुड आफ्टरनून, सभी को राम राम। आप बताइए, क्लास का यहाँ पे ध्यान देंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी एक मशीन रीमिंग और टैपिंग जैसे कार्य के लिए प्रयोग की जाती है? Radial drilling, gang drilling machine, संवेदनशील यानी कि सेंसिटिव ड्रिलिंग मशीन, और अगला है बेंच टाइप ड्रिलिंग मशीन। जल्दी से प्रश्न का उत्तर देंगे भाई, ठीक है। चलिए चलिए उत्तर आना आप लोग के शुरू हो गए हैं। सही उत्तर क्या होगा मेरे भाई? सही उत्तर क्या होगा? तो आप कहोगे सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी कि गैंग ड्रिलिंग मशीन। अब देखो जैसे कि क्या होता है, आपको पता है कि जैसे कि गली मोहल्ले के लड़कों का एक गैंग होता है जिसमें हर तरह का लड़का रहता है। एक छोटा सा रहेगा, एक बड़ा सा रहेगा, कुछ ज्यादा बदमाश रहेगा, कुछ छोटा बदमाश रहेगा। तो इस तरीके से क्या होता है, गैंग बनता है, ठीक है। और अगर अंडरवर्ल्ड की बात करोगे तो भाई एक लीडर होगा, उसका राइट हैंड होगा, लेफ्ट हैंड होगा, ठीक है, एक शूटर होगा, इस तरीके से बनता है। उसी तरीके से गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या रहता है, गैंग रहता है। गैंग मतलब प्रोसेस का गैंग, गैंग, ठीक है, प्रोसेस यानी कि प्रोसेस का क्या रहता है भाई, गैंग रहता है। यानी कि प्रक्रम जो आपके होते हैं, प्रक्रम होते हैं, जो प्रोसेस होते हैं, जो ऑपरेशंस होते हैं, उनका क्या होता है, एक गैंग होता है। जैसे कि मान के चलो आपको कोई मशीन है या कोई आपको जॉब बनानी है, तो भाई हो सकता है उसमें आपको ड्रिलिंग भी करनी हो, उसकी बोरिंग भी करनी हो, फिर उसके बाद उसकी रीमिंग भी करनी हो, और देन उसके बाद उसकी टैपिंग भी करनी हो।
तो आप ये मान के चलो एक ड्रिलिंग मशीन है, इससे ड्रिल किया, फिर उसको दूसरी जगह ले गए, उस पर बोरिंग किया, फिर उसके बाद वहाँ उसको तीसरी जगह ले गए, उसकी रीमिंग किया, फिर उसके बाद क्या किया, स्पिंडल की संख्या बताएंगे भैया, बताएंगे, थोड़ा सा धैर्य रखो, क्या है। फिर उसके बाद वहां पे जो है रीमिंग किया, देन उसके बाद फिर दूसरे मशीन पे ले गए, टैपिंग किया। तो इससे हमारा क्या होगा दोस्त, बहुत ज्यादा समय जो है वो जाएगा। तो हम चाहते हैं कि ये हमारा ना जाए, ये हमारा ना जाए भाई। तो हमने क्या किया, इसी में आपके चार ड्रिलिंग हेड लगा दिए। कितने ड्रिलिंग हेड इस मशीन में चार दिखाए गए हैं, आगे भी इसमें लगा सकते हैं। जैसे एक बच्चा पूछ रहा है स्पिंडल की संख्या, अभी पूरा बताता भैया, लेकिन तुम इसी से संतुष्ट हो जाओ। Gang drilling machine, gang drilling machine में स्पिंडल की संख्या, स्पिंडल की संख्या कितनी होगी भाई, कितनी होगी? तो आप कहोगे दो से आठ होती है। कितनी होती है? दो से आठ। तो आप अपनी आवश्यकता के हिसाब से चार भी लगा सकते हो, पांच भी लगा सकते हो, छह भी लगा सकते हो, आठ भी लगा सकते हो। अब इसमें क्या होता है, जो प्रत्येक स्पिंडल होता है उसके लिए जो मोटर होती है दोस्तों वो क्या होती है, अलग अलग होती है। कैसी होती है? अलग अलग होती है। सक्सेसिव ऑपरेशन, बिल्कुल इसको कह सकते हो भाई क्रमिक ऑपरेशन करने में, जो कैसा का ऑपरेशन करते हो, क्रमिक ऑपरेशन, क्रमिक ऑपरेशन करने में यानी कि सक्सेसिव ऑपरेशन में। कैसे ऑपरेशन में भैया? सक्सेसिव ऑपरेशन। तो ये है आपकी गैंग ड्रिलिंग मशीन। अब भैया ड्रिलिंग मशीन की बात उठी है, हवा चली है, तो थोड़ा सा देख भी लेते हैं। क्या देख लेते हैं, जो ड्रिलिंग मशीन के बारे में हम लोग देख लेते हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी लिखूंगा दोस्त, क्योंकि क्या है राइटिंग बैठाने में बहुत ज़्यादा समय आपका चला जाएगा। ड्रिलिंग मशीन को दो भागों में बांटा। पहला क्या है भाई, हैंड हैंड ड्रिलिंग मशीन, ठीक है, और आपका दूसरा क्या है, पावर ड्रिलिंग मशीन। कुछ में जो मेन टॉप मेन मुद्दे हैं उस पर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। पावर ड्रिलिंग मशीन, ठीक है भाई, पावर ड्रिलिंग मशीन। अब हैंड ड्रिलिंग मशीन में एक हैंड ड्रिल मशीन हो गया, दूसरा क्या हो गया, breast drill machine, breast drill machine, और तीसरा क्या हो गया भाई, तीसरा हो गया आपका रैचेट ब्रेस, रैचेट ब्रेस या रैचेट ड्रिलिंग मशीन लिख लो, ratchet drill machine, ratchet drill machine. अब अगर बात करोगे आप इसकी पावर ड्रिलिंग मशीन में तो कौन सा आ जाएगा भैया, बेंच आ जाएगा। अब आगे ड्रिलिंग मशीन नहीं लिख रहा हूं, इसी में आ जाएगा सेंसिटिव, सेंसिटिव ड्रिलिंग मशीन, इसी में आपका आ जाएगा पिलर ड्रिलिंग मशीन, ठीक है, इसी में आपका आ जाएगा रेडियल, रेडियल ड्रिलिंग मशीन, और क्या आ जाएगा भाई आपका आ जाएगा मल्टी स्पिंडल, मल्टी स्पिंडल, Multi spindle drilling machine. और इसी में आपका क्या आ जाएगा, गैंग ड्रिलिंग मशीन। क्या आ जाएगा, गैंग ड्रिलिंग मशीन। अब देखिए प्रश्न क्या पूछता है भाई, देखो जो बेंच ड्रिलिंग मशीन है, एक छोटे साइज की बेंच, इस क्या होती है, बेंच होती है, सेंसिटिव 25 mm, पिलर 50 mm, रेडियल 100 mm। ठीक है भैया, चलो यहाँ देखो जो बेंच ड्रिलिंग मशीन है, बेंच ड्रिलिंग मशीन है, इससे मैक्सिमम कितने साइज का होल कर सकते हैं, आप कहोगे 12 mm। ठीक है, सेंसिटिव ड्रिलिंग मशीन से कितना कर पाओगे, 12 mm। ठीक है, पिलर का देखो 19 mm होता है, 19 mm, इससे ज्यादा भी कर सकते हो। यहाँ पे क्या है, शुद्धता पूर्वक या एक्यूरेसी के साथ कितना होगा, 19 mm। रेडियल में क्या होगा भाई, रेडियल तो एक बहुत लार्ज मशीन है, इसका कोई स्पेसिफाइड नहीं है कि कितने एम एम तक आप इसमें होल कर सकते हो। इसमें क्या होती है, इसका जो साइज है यहाँ से आपका बनता है, साइज से प्रश्न बनता है कि कितने साइज का, कितने साइज का भाई आप यहाँ पे इसका जो साइज है वो कैसे लिया जाता है, तो आप कहोगे इसका जो साइज है वो पिलर का व्यास, पिलर का व्यास और आर्म की लंबाई से, किससे भाई, आर्म की लंबाई से लिया जाता है। मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन में स्पिंडल की संख्या कितनी होती है, 4 से 48। गैंग ड्रिलिंग मशीन में स्पिंडल की संख्या कितनी होती है, 2 से 8। तो ये आपको क्या करना है भाई, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्त, ये आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। अब देखिए क्या है, इधर रैचेट है, हैंड वाली है, एक हैंड वाली मशीन होगी, ब्रेस्ट ड्रिल मशीन होगी। इसमें क्या होगा, एक जो प्लेट है, ब्रीस्ट प्लेट लगी होती है जिससे आप दबाव डाल सकते हो। और रैचेट ड्रिल मशीन आप लोगों ने देखा होगा भाई, कुछ इस तरीके का होता है आपका, ठीक है, इस तरीके का यहाँ पर इस तरीके से ऐसे होता है, मुड़ा हुआ होता है। यहाँ पर आपका ये लगा रहता है, यहाँ पे हैंडल रहता है। आप इसको ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाओगे तो ड्रिल घूमेगा और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाओगे तो ड्रिल नहीं घूमेगा। अब देखो यहाँ पर इसमें जो ड्रिल प्रयोग होता है उसका इस, क्या कहोगे, इसमें कौन सा ड्रिल प्रयोग होगा, तो आप इसमें कहोगे स्क्वायर। ये प्रश्न पूछा जाता है। जो रैचेट ड्रिल मशीन है इसमें कौन से तरह का, जैसे कि आपको पता है जो ड्रिल होती है वो कई तरह की होती है। सैंक के आधार पर बात करें तो तीन तरह की होती है, एक होती है स्ट्रेट सैंक, एक होती है टेपर सैंक, दूसरा क्या होता है square top taper shank drill, square top taper, square top taper shank drill. ठीक है, तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि रैचेट ड्रिल मशीन में या रैचेट ब्रेस में किस तरह की ड्रिल का उपयोग किया जाता है, तो आप कहोगे square top taper shank drill का ड्रिल का उपयोग जो है किया जाता है। ठीक है, चलिए रैचेट रेलवे में बिल्कुल हो सकता है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर सही उत्तर मैंने बता दिया था भाई, यहाँ पर मैंने सही उत्तर बता दिया था। आगे बढ़ते हैं, ड्रिल नंबर एक का परिमाण क्या है। अब आपको पता है जो ड्रिल है, चलिए भाई गुड आफ्टरनून भाई, इधर ध्यान दीजिए कि ड्रिल नंबर, जैसे ड्रिल का साइज है वो कई तरीके से व्यक्त किया जाता है। जैसे कि आप कहोगे नंबर में, आप कहोगे लेटर में, आप कहोगे फ्रैक्शन में व्यक्त किया जाता है, मीट्रिक सिस्टम में व्यक्त किया जाता है। तो जो नंबर में व्यक्त किया जाता है, तो मान के चलो अगर कोई आपसे कहे भाई ड्रिल नंबर एक है, तो आप क्या कहोगे कि ड्रिल नंबर जो एक का साइज है वो कितना होगा भाई बताइए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद गुड़िया जी, अगर सौरभ सर बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग पढ़ाई करते रहिए बेहतरीन तरीके से, ठीक है। चलिए बताओ भाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, कौन सा उत्तर हो जाएगा? चलिए तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी 0.228 इंच आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। बिल्कुल सही है भाई, यहाँ पर जो उत्तर सही है ये उत्तर सही है आशीष का, ठीक है, विजेंद्र का, क्योंकि अच्छा प्रश्न है, और सूरज का उत्तर यहाँ पर सही है, ठीक है। चलिए योगेश का भी उत्तर क्या है भाई, सही है। अब देखो एक नंबर का पूछा तो छह नंबर तक आप जो है देख लो। यहाँ पर क्या है, ड्रिल की माप कार्यशाला में प्रयोग होने वाले ट्विस्ट ड्रिल की माप नंबर एक से अस्सी नंबर तक व्यक्त करते हैं। कहां से कहां तक पाई जाती है भाई, एक से अस्सी नंबर तक पाई जाती है। अब यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, कुछ का साइज एक नंबर का क्या होगा दोस्त, 0.228, ठीक है, और डायामीटर क्या हो जाएगा, मिली एम एम में हो जाएगा। दो नंबर का देखो इंच में है, इंच में साइज है और ये मिलीमीटर में साइज है। तीन नंबर का देखो इंच में है और ये मिलीमीटर में है। चार नंबर का इंच में है, मिलीमीटर में है। इसको आप एक तरह से देखो कि एक से जैसे बढ़ते जा रहे हैं तो वैसे जो मान है वो क्या होता जा रहा है, घटता जा रहा है, ठीक है। तो ये आप अपनी कॉपी में दोस्त नोट कर लेना, ठीक है। अपनी कॉपी में भाई क्या करोगे, इसको नोट करोगे। चलिए आगे बढ़ा जाए भैया, आगे बढ़ा जाए तीसरे प्रश्न की तरफ कि कटिंग लिप्स के पीछे दिया गया रिलीफ कोण क्या कहलाता है। कटिंग लिप, अब बात आ गई यहाँ पर लिप की, ठीक है। तो आपको पता है कि जो ड्रिल होता है भाई, ड्रिल होता है, अगर ट्विस्ट ड्रिल की बात करें तो ये जो आगे का भाग होता है, ये, ये और ये, यही क्या है, यही आपका लिप है। यही आपका क्या होता है दोस्त, यही आपका लिप होता है, ठीक है। और ये है ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, लिप बोलते हैं। अब लिप पे जो एंगल बनता है, लिप पर, लिप पर जो एंगल बनता है इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कटिंग एंगल, ड्रिल का कटिंग एंगल, या इसी को क्या बोलेंगे भाई, पॉइंट एंगल, कटिंग एंगल या पॉइंट एंगल इसी को बोलते हैं। अब लिप के पीछे टेपर में जो क्लियरेंस दिया जाता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं भाई, उसी को हम लोग बोलते हैं लिप क्लियरेंस एंगल। क्या बोलते हैं, लिप क्लियरेंस एंगल।
ठीक है, तो यहां पर क्या है भाई, कटिंग लिप के पीछे जो कोण दिया जाता है उसे लिप निकासी कोण या लिप क्लियरेंस एंगल क्या करते हैं, बोलते हैं। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, तो आप बताइए जो ट्विस्ट ड्रिल है उसका कुछ एंगल के बारे में बताइए। सबसे पहले बताओ भाई कटिंग एंगल, कटिंग एंगल, या आप यहीं पे क्या कर सकते हो, पॉइंट एंगल। यहीं पे आप क्या कर सकते हो दोस्त, यहीं पे आप कर सकते हो पॉइंट एंगल। दूसरा है आप क्या कहोगे, lip clearance angle, lip clearance angle, इसका मान बताओ। और एक आपसे प्रश्न और पूछता है हेलिक्स एंगल, हेलिक्स एंगल बताओ। हेलिक्स एंगल आपको पता है क्या होता है, जिस कोण पर फ्लूट्स काटे जाते हैं ट्विस्टेड ड्रिल में, वही क्या होता है, वही आपका हेलिक्स एंगल होता है। वही आपका क्या होता है भैया, हेलिक्स एंगल होता है। 118 सब लोग रट्टा मार के बैठे हो भाई, ठीक है, ऐसे कैसे काम चलेगा दोस्त, ठीक है, ऐसे कैसे काम चलेगा। ठीक है, चलिए देखिए जो कटिंग एंगल होता है या पॉइंट एंगल होता है दोस्त, ये कहां से कहां तक हो सकता है, कहां से कहां तक हो सकता है, तो आप कहोगे 60 डिग्री से 150 डिग्री तक हो सकता है। कहां से कहां तक, 60 डिग्री से 150 डिग्री तक हो सकता है। अब इसमें आप क्या कहोगे, जो हार्ड मटेरियल के लिए क्या रखा जाता है दोस्त, अधिक रखा जाता है। ठीक है, हार्ड मटेरियल के लिए क्या रखा जाएगा, अधिक, जबकि सॉफ्ट मटेरियल के लिए क्या रखा जाएगा, कम रखा जाएगा। सॉफ्ट मटेरियल के लिए क्या रखा जाएगा, कम रखा जाएगा। अगर आपसे पूछे कि लिप कोण या कटिंग एंगल या पॉइंट एंगल सामान्य कार्यों के लिए कितना होता है या साधारण कार्यों के लिए ट्विस्ट ड्रिल का जो कटिंग एंगल है, लिप एंगल है, या आप इसी को कहते हो पॉइंट एंगल है, ये कितना रखा जाता है, तब आप कितना बताओगे भैया, 118 डिग्री। तब आप क्या बताओगे, जब आपसे कहेगा साधारण कार्य, ठीक है, या फॉर सिंपल वर्क, उसके लिए आप कहोगे, तब आप कहोगे नॉर्मल, नॉर्मल रूप से या प्रायः साधारण कार्यों के लिए यह कितना रखा जाता है, 118 डिग्री। लेकिन ये एंगल दोस्त 60 से 150 हो सकता है। किस पर डिपेंड करेगा, अगर हार्ड मटेरियल रहेगा तो ये एंगल ज्यादा रहेगा, सॉफ्ट मटेरियल रहेगा तो ये एंगल क्या रहेगा दोस्त, कम रहेगा। अब हम लोग बात करते हैं लिप क्लियरेंस एंगल की। सिंपल समझो यार, लिप क्लियरेंस एंगल आप जानते हो, क्लियरेंस एंगल क्या होता है भाई, जो क्या करे, जो आ, जो एंगल टूल को किसी भी जॉब की सतह से घिसने से बचाए, रगड़ने से बचाए, वही क्या है, वही आपका क्लियरेंस एंगल है, ताकि आपका टूल गर्म ना हो, अनावश्यक रूप से घिसे ना, तो वही क्या होता है भाई, क्लियरेंस एंगल होता है। अब क्लियरेंस एंगल का मान कितना होता है भैया, 7 से 15 डिग्री। कितना होता है, तो आप कहोगे सात डिग्री से पंद्रह डिग्री होता है। कितना होता है? सात डिग्री से पंद्रह डिग्री होता है। लेकिन सिंपल वर्क के लिए अगर आपसे पूछे साधारण कार्य के लिए कितना रखा जाता है, साधारण कार्य के लिए तो आप बताओगे बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री रखा जाता है। साधारण कार्य के लिए आप कितना बताओगे दोस्त? बारह डिग्री से पंद्रह डिग्री रखा जाता है। हेलिक्स एंगल की बात करें तो आप कहोगे जिस कोण पर, जिस कोण पर क्या होता है भाई, जिस कोण पर फ्लूट्स काटे जाते हैं, जिस कोण पर फ्लूट्स काटे जाते हैं वही एंगल क्या कहलाता है? हेलिक्स एंगल। वही क्या कहलाता है भैया? हेलिक्स एंगल। ठीक है सर, क्लियर लिखा रही, छोटे अक्षर दिखते नहीं। ठीक है भाई, क्लियर ही तो लिख रहा हूं। ठीक है, चलो। प्लम्बर का बैच है नहीं दोस्त, लेकिन बहुत ही जल्दी प्लम्बर का बैच आने वाला है। प्लम्बर का बैच दोस्त पंद्रह मार्च तक उम्मीद है, पंद्रह मार्च के आसपास आपका प्लम्बर का बैच, मेरे भाई नरेश प्लम्बर का बैच बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है। ठीक है, थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, बहुत जल्दी जो है लॉन्च हो जाएगा। अब हेलिक्स एंगल की बात करें भैया तो एन टाइप ड्रिल आपको पता है जो कट किए जाने वाला मटेरियल है उसके आधार पर ये क्या होता है भाई, अलग अलग प्रकार की होती है। एन टाइप हो गई, एच टाइप हो गई और आप क्या कहोगे एस टाइप हो गई। तो कट किए जाने वाले मटेरियल के आधार पर इनका जो हेलिक्स एंगल है वो क्या होता है, अलग अलग होता है। ठीक है, तो आप क्या कहोगे दस डिग्री से तेरह डिग्री, तेरह डिग्री से सोलह डिग्री और एस टाइप के लिए पैंतीस डिग्री से चालीस डिग्री। तो भैया इतना याद रखोगे, अभी ये तीन एंगल याद रखो, बाकी आगे जैसे प्रश्न आएगा वैसे वैसे मैं आपको बताता रहूँ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा भैया, यहाँ पे क्या हो जाएगा, लेप निकासी कोण। देखो ये क्या होता है, ये एक आपका ट्विस्ट ड्रिल है। यहाँ पे देखो ये आपका क्या है, एक्सिस है, और देखो ये फ्लूट्स कटा है, ये फ्लूट्स है तो फ्लूट्स इस एंगल पर कटा है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हेलिक्स एंगल। ये आपका क्या है, नेक होता है। नेक पे क्या होता है भाई, नेक पे जो इसको ड्रिल ट्विस्ट ड्रिल को बनाने वाली कंपनी रहती है उसका नाम, साइज, किस मटेरियल का बना है। अगर आपसे बात करूं मैं मटेरियल का, जो ड्रिल है वो किस मटेरियल का बना होता है भाई बताइए, लिख दीजिए एक बार जल्दी से, किस मटेरियल का बना है, कौन सी कंपनी ने इसको बनाया है, इसका साइज क्या है, ये सब कहां पर, ये जो बीच वाला पार्ट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेक, इसी पर अंकित रहता है। इसके पीछे वाला जो पार्ट है ये क्या है दोस्त, सैंक है। अब इसमें जो सैंक दिखाई गई है, जैसे मैंने अभी आपको सैंक बताया, सैंक कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की। यहाँ पे जो सैंक है कौन सी सैंक है दोस्त, टेपर सैंक दिखाई गई है। अगर ये इसको एकदम सीधी कर देंगे तो कौन सी सैंक हो जाएगी, स्ट्रेट सैंक हो जाएगी। तो यहाँ पर ये जो पार्ट है सैंक वाला, इसी की सहायता से ड्रिल को मशीन स्पिंडल में पकड़ा जाता है। एच एस एस बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखो भैया एच सी एस का भी बना होगा और एच एस एस का भी बना होगा। तो आप कहोगे कैसे? नॉर्मल भाई देखो, जो अगर फिटर की लाइफ की बात करोगे या फिटर वालों की बात करोगे तो हाई स्पीड स्टील का ही बनाया जाता है। लेकिन मैं आपसे कहूं, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में समझो, मैं आपसे कहूं एक ड्रिल आपका होता है फ्लैट ड्रिल। क्या होता है? Flat drill. फ्लैट ड्रिल आपने कभी देखा है? नहीं देखा होगा, देखिएगा। फ्लैट ड्रिल को कौन उपयोग करता है भाई? कारपेंटर उपयोग करता है। और ये हाई स्पीड स्टील का नहीं बना होता, ये एच सी एस का बना होता है। ठीक है, ज्यादातर ऑप्शन में आपको अगर एच सी एस भी दिया रहे आपके मन में कंफ्यूजन होगा कि हाई कार्बन स्टील भी दिया रहे और हाई स्पीड स्टील भी दिया रहे, ऑप्शन एक ही चुनना है, तब आप क्या चुनोगे? एच एस एस यानी कि हाई स्पीड स्टील। ठीक है, तो ये टेपर सैंक द्वारा या सैंक द्वारा जो ड्रिल है उसको मशीन स्पिंडल में पकड़ा जाता है। ये आपका पॉइंट एंगल है जो कि मैंने अभी आपको बताया। ठीक है, ये आपका रेक फेस है, ये कटिंग एज है, ये वेब थिकनेस है और ये आपका मार्जिन है। जो आप कहोगे ड्रिल का साइज या ड्रिल का व्यास कहाँ पर लिया जाता है, तो आप कहोगे मार्जिन या लैंड पर लिया जाता है। ड्रिल का व्यास, ड्रिल का व्यास यानी कि डायामीटर, ड्रिल का व्यास यानी कि डायामीटर तो कहाँ पर लिया जाता है, तो आप कहोगे लैंड या मार्जिन, लैंड या मार्जिन पर लिया जाता है। ठीक है भाई, तो इतना ड्रिल से याद रखो। ठीक है, ड्रिल का साइज कहाँ से लिया जाता है भैया? ड्रिल का साइज लैंड या मार्जिन पर लिया जाता है। किस पर लिया जाता है ड्रिल का साइज? लैंड या मार्जिन पर। आप पूछोगे लैंड या मार्जिन पर क्या? लैंड या मार्जिन पर ड्रिल का जो डायामीटर है उसी से उसका साइज व्यक्त किया जाता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रभेदित छिद्र को बड़ा करने के लिए प्रयोग में लाए जाने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? तो भाई यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा सा गड़बड़ है, इसको सही कर लेना। ठीक है, इसको सही कर लेना। यहाँ पर इसको काट के काट के क्या कर लेना दोस्त, बोरिंग टूल। अब तो समझ ही गए होगे कि उत्तर क्या होगा भाई, अब तो आप लोग समझदार हो, समझ ही गए होगे। यहाँ पर क्या कर लो भाई, बोरिंग टूल कर लो, बोरिंग टूल, ये क्या हो जाएगा सही उत्तर। देखो क्या कहा है, what is the device use to enlarge the perforated hole called. मतलब पहले से जो बना हुआ होल है उसको बड़ा करने वाला जो डिवाइस है या बड़ा करने की जो प्रक्रिया है उसको क्या बोलते हैं, बोरिंग। और बड़ा करने वाला जो डिवाइस है या टूल है वो क्या है आपका, बोरिंग टूल। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? यहाँ पे भी चाहे आप लिख ही लो बोरिंग टूल, यहाँ पे भी लिख लो क्या, यहाँ पे भी लिख लो भाई बोरिंग टूल, क्या लिख लो, बोरिंग टूल, ठीक है। तो ये आप ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि निम्न प्रचालन में किसमें उस उच्च स्पिंडल वेग होना चाहिए। निम्न प्रचालन में किसमें भैया उच्च स्पिंडल वेग होना चाहिए, जल्दी से बताइए। मैक्सिमम मॉर्स टेपर ही यूज होता है, बिल्कुल आप कह सकते हैं भाई, सबसे ज्यादा, मैक्सिमम नहीं, कहीं पर भी आप देखोगे तो सबसे ज्यादा जो टेपर प्रयोग होता है कौन सा टेपर होता है, मॉर्स टेपर होता है। बताओ मॉर्स टेपर कहां से कहां तक किस नंबर में मिलता है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं मॉर्स टेपर भाई कहां से कहां तक किस नंबर में मिलता है, ठीक है। तो किसमें उच्च स्पिंडल वेग होना चाहिए भैया, तो जो बोरिंग है, जो सही माना गया वो क्या होना चाहिए, बोरिंग। बोरिंग में क्या होना चाहिए, उच्च स्पिंडल वेग आपका होना चाहिए, ठीक है भाई। चलिए तो बताइए भैया जो मॉर्स टेपर है वो कहां से कहां तक किस नंबर में पाया जाता है, ये आपको बताना है। एम टी जीरो से एम टी सेवन, बिल्कुल सही है भाई। जीरो से सेवन तक, जीरो से सेवन नंबर तक, जीरो से सेवन तक कितने साइज हो गए, आठ साइज में। आठ साइज में क्या होता है दोस्त, मिलता है। प्रश्न नंबर छह है, किस सामग्री का उपयोग आमतौर पर फिक्सचर और जिग बनाने में किया जाता है। अब देखो भाई सिंपल सिंपल, बहुत सिंपल प्रश्न है। पीतल क्या है आपका, पीतल क्या है, सॉफ्ट मटेरियल है। कॉपर क्या है, सॉफ्ट मटेरियल है। जिंक है क्या है आपका, सॉफ्ट मटेरियल है। तो आप क्या कहोगे, किसका प्रयोग किया जाएगा, इस्पात का, यानी कि स्टील का। और अगर स्टील में भी आपसे पूछे भाई तो क्या बताओगे, जैसे कि यहाँ पे तो नॉर्मल प्रश्न पूछ लिया कि स्टील का उपयोग किया जाता है जिग और फिक्सचर में। अगर आपसे ये भी पूछ ले कि स्टील में भी कौन सा steel, low carbon steel, tool steel, high carbon steel, high speed steel, तो क्या बताएंगे बताइए, ठीक है बताइए। तो आप यहाँ पे क्या कहोगे भैया, टूल स्टील हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टूल स्टील। अगर स्टील में भी आपका क्या दे दे, स्टील में भी अगर आपका स्पेसिफिकेशन दे दे तो आप क्या कहोगे, क्या हो जाएगा, आप कहोगे टूल स्टील हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इंडेक्सिंग। इंडेक्सिंग फिक्सचर का प्रयोग निम्नलिखित में से किसमें किया जाता है, किसमें इंडेक्सिंग फिक्सचर का जो है प्रयोग किया जाता है। देखो भाई ये होता है इंडेक्सिंग फिक्सचर। अब जिग और फिक्सचर का मतलब आप समझ रहे हो, अभी दो चार क्लास पहले मैं आपको अंतर भी बताया था, डिफरेंट भी बताया था, तीन से चार अंतर बताया था। देखो भाई यहीं पे सुन लो क्योंकि लिखने में दोस्त बहुत समय चला जाएगा। देखिए जो जिग होता है, इधर हो जाता हूं, देखिए जो जिग होता है ये क्या करता है, जॉब को होल्ड भी करता है, साथ ही साथ टूल को गाइड भी करता है। जबकि जो आपका फिक्सचर होता है सिर्फ और सिर्फ जॉब को क्लैंप करने का काम करता है, बांधने का काम करता है, टूल को गाइड नहीं करता है। अब देखो जब यहां पर टूल को गाइड करना होगा जिग को, तो इसमें जो बुश है, जो ड्रिलिंग बुक्स मतलब समझो जो भी आप ऑपरेशन कर रहे हो, जैसे ड्रिलिंग जिग है तो आपका ड्रिलिंग ऑपरेशन कर रहे हो तो बुश उसमें प्रयोग किया जाएगा। टूल को गाइड करने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा, बुश का प्रयोग किया जाएगा, जबकि फिक्सचर में किसी भी तरह के बुश का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। जिग का फायदा एक यह है कि अगर आप यहाँ पर मार्किंग ना भी करो तो भी आप क्या कर सकते हो, सही ऑपरेशन कर सकते हो। लेकिन फिक्सचर में आपकी मार्किंग की क्या होगी, जबरदस्त आवश्यकता होगी, बिना मार्किंग के आप फिक्सचर पर काम नहीं कर पाओगे। अब देखिए जिग क्या है, जिग पर कोई जो कम कुशल कारीगर है, ठीक है, जिसको यानी कि सेमी स्किल्ड वर्कर भी काम कर सकता है, जबकि फिक्सचर पर काम करने के लिए जो स्किल्ड वर्कर की आवश्यकता होती है, यानी कि उसके पास प्रॉपर स्किल होनी चाहिए, तभी वो क्या करेगा भाई, काम कर पाएगा। ठीक है, चलिए चलिए भाई, तो अब आप यहाँ पे क्या कहोगे, यहाँ पे क्या कहोगे, इंडेक्सिंग। इंडेक्सिंग फिक्सचर का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है, तो आप कहोगे यहाँ पर किसी मिलिंग मशीन पर गियर काटने में, किसी मिलिंग मशीन पर गियर काटने में। ठीक है, मिलिंग मशीन पर गियर भी काट सकते हो। एक हॉबिंग प्रोसेस होता है, हॉबिंग, हॉबिंग प्रोसेस से भी आप क्या कर सकते हो भाई, गियर काट सकते हो। हॉबिंग प्रोसेस से भी आप क्या काट सकते हो, गियर जो है काट सकते हो। गियर का मटेरियल बताओ भाई, जो आपसे प्रश्न पूछा जाता है। वैसे तो गियर आप किसी का, किसी का भी बना सकते हो। घड़ी में जो गियर लगे होते हैं प्लास्टिक के बने होते हैं, छोटे गियर जो बाइक्स वगैरह में उपयोग होते हैं स्टील के बने होते हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा जो हैवी गियर बनाए जाते हैं, जो ज्यादातर प्रयोग होते हैं, वो गियर जो मटेरियल होता है, गियर सबसे ज्यादा जो किसका बनाया जाता है, कास्ट आयरन का बनाया जाता है। किसका बनाया जाता है भाई, कास्ट आयरन का, यानी कि ढलवा लोहा का बनाया जाता है। किसका बनाया जाएगा, ढलवा लोहा का जो है बनाया। बताइए भैया क्या बोलना है, बताइए। ठीक है, चलिए चलिए, बिल्कुल बिल्कुल आप आया जाएगा, बिल्कुल आएगा, आया जाएगा, परेशान मत होइए आप। जिग एक क्या है, विशेष युक्ति है। जिग क्या है भाई, एक विशेष युक्ति है जो क्या करती है, कार्य को नियंत्रित करती है, कर्तन उपकरण को ढूंढती है, उपकरणों को दिशा देती है, कर्तन उपकरण को ढूंढती है और दिशा भी देती है। नहीं समझ में आया तो इंग्लिश में पढ़ो। A jig is special devices control the work, locate the cutting tool. अगला है give direction to the instrument. अगला है find cutting tool and also give direction. ठीक है, तो भाई देखो यहाँ पर क्या है, फाइंड कटिंग टूल यानी कि कटिंग टूल को धारण करती है, कटिंग टूल को धारण करती है और उसे डायरेक्शन भी देती है। ठीक है, क्या देती है भाई, और दिशा भी देती है। ढूंढती का मतलब यहाँ पे लिख लो यार, कटिंग उपकरण को क्या करती है, धारण करती है, यानी कि उसको, ठीक है, धारण करती है और क्या करती है, उसको दिशा भी देती है। तो कौन सा उत्तर सही होगा भाई, कौन सा उत्तर सही होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। कौन सा उत्तर सही होगा, ऑप्शन डी आपका यहाँ पर क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है दोस्त, एक बार सेशन को लाइक भी कर देंगे भैया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बताइए, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये, ये गलत टाइपिंग हुआ है, यहाँ पे 0.05 कर लेना। ठीक है भाई, अब बताओ बारह एम व्यास के रीमर से मृद इस्पात का छिद्र बनाना है। अगर अब हम आप 0.3 है अंडर साइज यानी कि दिया है अंडर साइज, इसको क्या बोलेंगे भाई, देखो इंग्लिश में कन्वर्ट करके वही लिखा है। यहाँ पे क्या है भैया, अंडर साइज है। यदि अंडर साइज आपका कितना है दोस्त, 0.3 mm, और अतियामाप यानी कि ओवर साइज कितना है, ओवर साइज कितना है, तो आप कहोगे ओवर साइज है zero point zero point zero five M M. Over size कितना है, 0.05 mm। तो रिमिंग से पहले प्रभेदन के लिए प्रभेदन का जो व्यास है वो कितना होगा, यानी कि सिंपल समझो भाई, 12 mm व्यास के रीमर से चित्र बनाना है। 12 mm का जो रीमर है उससे फाइनल जो हमको होल चाहिए वो कितना चाहिए, 12 mm का चाहिए। लेकिन आपको ड्रिलिंग कितने की करनी है ये आपसे पूछ रहा है, यानी कि आपसे क्या पूछ रहा है, reamer drill size. Reamer drill size का मतलब समझ रहे हो भाई, यानी कि रीमिंग आप कैसे करोगे, अच्छा बताओ, रीमिंग से पहले आप ड्रिलिंग करोगे ना, ड्रिलिंग करने के बाद रीमिंग करोगे ना। अब सिंपल समझो भाई कि 12 mm का हमको एकदम फिनिश्ड होल चाहिए, 12 mm का क्या चाहिए, एकदम फिनिश्ड होल। तो आप ऐसा तो है नहीं कि ड्रिल 12 mm का कर दोगे, अगर ड्रिल आप 12 mm का कर दोगे तो जब रीम, रीमर के द्वारा उसको फिनिश करोगे तो फिनिशिंग में भी कुछ मटेरियल कटेगा ना, तो आपका जो छिद्र है वो 12 mm से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। यानी कि हम क्या चाहते हैं भैया कि 12 mm का अगर हमको फाइनल होल चाहिए तो हम क्या करें, जो ड्रिल द्वारा होल करें वो थोड़ा सा कम साइज का करें। बाद में रीमिंग द्वारा, रीमर क्या करता है आपको पता है, फिनिशिंग करता है, साथ ही साथ आपने पढ़ा होगा कि थोड़ा बहुत होल का जो साइज है उसको भी बढ़ाने का काम करता है। तो 12 mm से हमको ड्रिल करना है, 12 mm से कम हमको ड्रिल करना है, तो हम कैसे निकालेंगे, तो हम निकालते हैं किससे, हम निकालते हैं आपका, हम किससे निकालते हैं, हम निकालते हैं आपका अंडर साइज से और ओवर साइज से। अब देखो भाई यहाँ पे फार्मूला क्या होता है, यहाँ पे फार्मूला होता है रीमर ड्रिल साइज निकालने का क्या होता है, रीमर साइज इक्वल टू क्या होगा, रीमर साइज माइनस आप क्या कर लोगे, under size, under size plus आप क्या कर लोगे भाई, ओवर साइज यहाँ पे कर लोगे, under size plus over size. अब देखो जो रीमर का व्यास दिया है दोस्त, रीमर का व्यास दिया है वो कितना है, वो है आपका 12 mm। 12 माइनस आप यहाँ पे क्या कर लोगे, 12 माइनस आप कर लोगे 0.3 प्लस 0.05, तो यहाँ पे क्या कर लोगे, माइनस है 0.3 plus zero point zero five आप यहाँ पे कर लोगे। अब यहाँ पे कर दोगे twelve minus zero point three five, तो आपका उत्तर कितना आएगा भैया, 11.65 आपका क्या आ जाएगा दोस्त, उत्तर आ जाएगा। बताइए आपको समझ में आया नहीं? तो अगर इस तरीके से आपको क्या दिया हो, अंडर साइज दिया हो और ओवर साइज दिया हो, तो आप आसानी से किसी भी रीमर का ड्रिल साइज निकाल सकते हैं। रीमर ड्रिल साइज का मतलब क्या हुआ दोस्त, रीमिंग करने से पहले जो हम ड्रिलिंग करेंगे उसका साइज क्या होगा ये हमको निकालना है। तो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर आपका ग्यारह दशमलव छह पांच हो जाएगा। सही उत्तर क्या हो जाएगा भाई, ग्यारह दशमलव छह पांच आपका यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कुछ रीमर आपको दिखाए गए हैं। अगर भैया मैं आपसे कहूं रीमर का जो क्लासिफिकेशन है, रीमर का जो क्लासिफिकेशन है आप कैसे करते हो, रीमर का क्लासिफिकेशन आप दो तरीके से करते हो। एक होता है आपका हैंड रीमर, यानी कि जिसमें आप सिर्फ हैंड की सहायता से क्या करते हो, रीमिंग करते हो। जैसे कि मैंने अभी आपको ड्रिल वाला बताया था, हैंड ड्रिल बताया था, जिसमें आप क्या कर रहे थे, हैंड से जो है ड्रिलिंग कर रहे थे। और दूसरा क्या था, जो मशीन ड्रिल था, पावर ड्रिल था, जिसमें आप मशीन की सहायता से कर रहे थे। तो इसमें क्या है, हैंड रीमर होते हैं और दूसरे क्या होते हैं, मशीन रीमर। हैंड रीमर होते हैं भाई जो हाथ से प्रयोग होते हैं, और जो मशीन रीमर होते हैं वो मशीन में लगा के क्या किए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं। तो ये कुछ रीमर आपसे दिए गए हैं, जैसे कि देखिए ये आपका हैंड रीमर है, ये आपका मशीन रीमर है, ये आपका क्या है, चकिंग रीमर है, ये आपका क्या है, फ्लूटेड रीमर है, एक्सपेंडिंग रीमर है और एडजस्टेबल रीमर है। तो ये कुछ रीमर के प्रकार हैं। रीमर का अगर आपसे जो है पूछे कि रीमर किसका बना होता है, तो भाई रीमर देखो ज्यादातर हाई स्पीड स्टील का बना होता है। हाई कार्बन स्टील का भी बना सकते हैं, लेकिन ज्यादातर जो बने होते हैं वो हाई स्पीड स्टील के बने होते हैं। अब देखिए क्या है, वर्क पीस की चिकनाई और सटीकता के लिए ड्रिलिंग या बोरिंग के बाद की जाने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है भाई बताओ। ठीक है, बताइए जी। ज्ञान फिक्सचर का क्लासिफिकेशन बता देंगे भाई, बता देंगे दोस्त। जिग देखो यार कई तरह का होता है, इंडक्स इंडक्सिंग जिग होता है, टूनियन जिग होता है, बॉक्स जिग होता है, प्लेट जिग होता है, इस तरीके से कई जिग आपका होता है। फिक्सचर तो ज्यादा नहीं पता है अभी, फिक्सचर बहुत कम टाइप का होता है, लेकिन जो जिग है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जिग का क्लासिफिकेशन बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है, किसी लेक्चर में बता दूंगा भाई, ठीक है। चलिए जिग में देखो भाई क्या है, जिग कई प्रकार का होता है। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल जो मुझे अभी याद है वो मैं लिख दे रहा हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखो क्या है, इंडेक्सिंग जिग आप पढ़ ही चुके, इंडेक्सिंग जिग, ठीक है। अगला है आपका angle plate jig, angle plate jig, ठीक है। अगला आपका क्या है भाई, अगला है आपका टूनियन जिग, टूनियन जिग, फिर इसी में आपका आ जाता है प्लेट जिग, ठीक है, इसी में आपका आ जाता है बॉक्स जिग। तो ये हमारे क्या है, कुछ जिग के जो है प्रकार हैं। तो भाई देखो, ड्रिलिंग या बोरिंग के बाद जो की जाने वाली प्रक्रिया है वो क्या है, आपकी रीमिंग है। रीमिंग अलाउंस भाई बताइए। हाँ देखो लड़का एक लिख भी रहा है trunnion plate jig solid jig, ये सारी चीजें, ठीक है। हाँ क्लास रोज चलती है भैया, मंडे टू सैटरडे चलती है, टू पी एम पर आपकी क्लास ये चलती है। अब जैसे कि मैं कहूँ कि जो रीमिंग है, तो रीमिंग में क्या दिया जाएगा दोस्त, कुछ अलाउंस दिया जाएगा। रीमिंग में क्या दिया जाएगा, कुछ ना कुछ अलाउंस दिया जाएगा। रीमिंग अलाउंस मैं कई बार बता चुका हूँ भाई, ठीक है, कई बार बता चुका हूँ, तो आप लिख दो अगर आपको पता है तो। फाइलिंग अलाउंस 0.025 से 0.5 एम एम, जो आपका हॉर्निंग अलाउंस होता है 0.01 से 0.2 एम एम, जो लैपिंग अलाउंस होता है वो 0.005 से 0.01 या 0.02 एम एम तक, जो आपका स्क्रैपिंग अलाउंस होता है वो 0.1 से 0.4 एम एम तक होता है। तो ये सारी चीजें आपको जो है, ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। हाँ भैया कह तो रहा हूँ रोज चलेगा। प्लस माइनस 0.005, ये आपका क्या होता है दोस्त, ये आपका रीमिंग अलाउंस होता है। हाँ भैया चालू कर देंगे मिथुन कुमार, बहुत जल्दी चालू कर देंगे दोस्त, बहुत जल्दी चालू कर देंगे, ठीक है, परेशान मत हो, बहुत जल्दी चालू कर देंगे। अगला क्या है, फाइलिंग या घिसाई के बाद क्या की जाती है बताइए। फाइलिंग के बाद आप कौन सा ऑपरेशन करते हो बताओ भाई, फाइलिंग के बाद कौन सा ऑपरेशन करते हो आप? तो आप क्या कहोगे, फाइलिंग के बाद आप कौन सा ऑपरेशन करते हो, स्क्रैपिंग ऑपरेशन करते हो। कैसा करते हो, जो स्क्रैपिंग ऑपरेशन करते हो। स्क्रैपर क्या है भाई, फाइलिंग के बाद भी जो मान के चलो कुछ हाई स्पॉट्स आपके बच गए तो उसको हटाने के लिए आप क्या करते हो, उसको हटाने के लिए आप स्क्रैपिंग करते हो। अब इसके लिए आप स्क्रैपिंग के लिए आप क्या करते हो, स्क्रैपर का उपयोग करते हो। किसका उपयोग करोगे दोस्त, इसके लिए आप स्क्रैपर का उपयोग करोगे। और स्क्रैपर क्या है, एक टूल है, किसका बना होता है, आप कहोगे टूल स्टील का। स्क्रैपर किसका बना होता है दोस्त, टूल स्टील का। कभी-कभी जो पुरानी फाइल्स होती हैं उसके भी स्क्रैपर बना लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि कांस्य एवं पीतल जैसे मृद धातु पदार्थों को काटने वाले हेक्सा ब्लेड का जो पिच होगा वो कितना होगा, बताइए भाई। बहुत ही शानदार प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये आपको बताना है। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए क्योंकि हमारा समय हो रहा है जल्दी से क्लास को, आ, क्योंकि दो बजे से फिर दूसरी क्लास हमारी रहती है, ठीक है, तीन बजे से दूसरी क्लास रहती है।
मैथ की क्लास जल्द ही शुरू हो जाएगी CITS exam के लिए शिवानी जी। मैथ की क्लास 15 मार्च के बाद जो है वो CITS entrance exam के लिए मैथ की क्लास आपकी शुरू हो जाएगी, ठीक है। मैथ की क्लास बहुत जल्दी, जो CITS वाले बच्चे हैं उनका बहुत ही कम सिलेबस होता है, बहुत जल्दी मैथ पढ़ाएंगे आपको सौरभ सर पढ़ा के, बहुत जल्दी शानदार तरीके से आपकी CITS entrance exam के लिए जो मैथ है उसको पढ़ा के खत्म कर देंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर सही उत्तर क्या होगा दोस्त, 1.8 होगा। सबसे पहले बताओ भाई, जो हेक्सा ब्लेड है वो किसका बना होता है? हेक्सा ब्लेड का जो मटेरियल है ये बता दो, ठीक है। सब मटेरियल बताना, एक मटेरियल नहीं, ठीक है। मुलायम धातु के लिए 1.8 बिल्कुल सही है दोस्त, बहुत शानदार, ठीक है। तो बताइए हेक्सा ब्लेड जो है किसकी बनी होती है? तो आप कहोगे ये HCS की बनी होगी या HSS की बनी होगी, यानी कि हाई स्पीड स्टील की बनी होगी। किसकी बनी होगी भाई? हाई स्पीड स्टील। या ये किसकी बनी होती है? लो एलॉय स्टील की भी बनी होती है, लो एलॉय स्टील, जिसके बाद इसकी हार्डनिंग कर दी जाती है और टेम्परिंग कर दी जाती है। एक चीज याद रखना दोस्त, इसकी टीथ की ही हार्डनिंग की जाती है, ठीक है, बाकी जो इसकी पीछे वाली बॉडी है उसकी हार्डनिंग नहीं की जाती है। अब देखो इसमें भी क्या होता है, ग्रेड होता है दोस्त। अब इसका जो ब्लेड है, अब देखो आप कहोगे हेक्सा है, हेक्सा को आप दो भागों में बांट सकते हो, एक आपका हेक्सा फ्रेम हो गया, एक आपका हेक्सा ब्लेड हो गया। ये ब्लेड का ही मटेरियल है भाई, ब्लेड का मटेरियल है। जो फ्रेम होता है वो तो माइल्ड स्टील का बना होता है। जो हेक्सा फ्रेम है, जो आपका हेक्सा फ्रेम है वो किसका बना होता है, तो वो तो आप कहोगे वो किसका बना होगा, माइल्ड स्टील का। यहाँ पर जो ये मैंने मटेरियल लिखा है ये वाला, ये किसका मटेरियल है, ये हेक्सा ब्लेड का मटेरियल है। अब देखो ग्रेड के आधार पर जो हेक्सा ब्लेड है उसको चार भागों में बांटते हैं। कौन कौन सा, पहला हो गया आपका कोर्स, ठीक है, दूसरा आपका हो गया मीडियम, दूसरा क्या हो गया भाई मीडियम, तीसरा आपका क्या हो गया, तीसरा हो गया आपका फाइन, और चौथा आपका क्या हो गया वेरी फाइन, चौथा आपका क्या हो गया वेरी फाइन। अब देखो इनमें क्या होती है, पर इंच जो है दांतों की संख्या क्या होगी, अलग अलग होगी, और जो इनका पिच होता है वो भी क्या होता है, अलग अलग होता है। अगर कोर्स की बात करें तो इसका पिच है 1.8, मीडियम की बात करें तो पिच होता है 1.4, जो फाइन है उसका पिच होता है 1.8, सारा जो यूनिट है किसमें है, एमएम में है, ठीक है। और जो वेरी फाइन होता है इसका कितना होता है, 0.8 mm होता है। कितना होता है, 0.8 mm होता है। तो ये आप पिच याद रखेंगे। जैसे कि मान के चलिए आपसे प्रश्न ऐसे ना पूछ करके ऐसे पूछे कि कांस्य व पीतल जैसे मृद पदार्थों को काटने के लिए किस ग्रेड के हेक्सा ब्लेड का उपयोग किया जाता है, तो आप क्या बताओगे भाई, कोर्स ग्रेड। अगर आपको पिच नहीं दिया है, पूछा कोर्स ग्रेड, तो कोर्स ग्रेड का पिच 1.8, तो किस ग्रेड की पिच का इस्तेमाल किया जाएगा, तो आप कहोगे कोर्स ग्रेड का। साथ ही साथ जो पतली ट्यूबिंग या थिन ट्यूबिंग है उसको काटने के लिए किसका उपयोग होता है, 0.8 mm वाली पिच का।
थिन ट्यूबिंग, उसको काटने के लिए किसका उपयोग होता है भाई? 0.8 mm वाली पिच का इस्तेमाल होता है। ठीक है भाई, ओनली टीथ की हार्डनिंग होती है, बिल्कुल सही है भाई। ड्रीम एलपी रोवन का अंतर है उनसठ से पैंसठ एच आर सी, बिल्कुल सही है दोस्त। ठीक है, चलिए तेरह है, बाल बियरिंग के जो स्टील बॉल्स हैं वो किससे निर्मित होते हैं? बाल बियरिंग के जो स्टील बॉल्स होते हैं दोस्त, ये किससे निर्मित होते हैं? देखो इस तरीके का आपका क्या होता है, इस तरीके का आपका बाल बियरिंग होता है। और बाल बियरिंग में कैसा कांटेक्ट होता है? तो आप कहोगे पॉइंट कांटेक्ट होता है। कैसा होता है भैया? पॉइंट कांटेक्ट होता है। देखो बॉल इस पॉइंट पर ही टच करती है, ये पॉइंट पर ही टच करती है। जबकि रोलर बियरिंग में कैसा कांटेक्ट होता है? रोलर बियरिंग में आप कहोगे लाइन कांटेक्ट होता है। और जो इसकी बॉल्स होती हैं वो किसकी बनी होती है भैया? तो कार्बन क्रोम स्टील की बनी होती है। किसकी बनी होती है? कार्बन क्रोम स्टील की बनी होती है। अगला प्रश्न है, ड्रिल मशीन के स्पिंडल में कौन सी बियरिंग प्रयोग होती है? ठीक है, ड्रिल मशीन के स्पिंडल में कौन सी बियरिंग दोस्त क्या की जाती है, प्रयोग की जाती है, ये आपको बताना है। हाँ बहुत सही भाई आशीष, तुम्हारा उत्तर सही है दोस्त। चलिए बताइए कि ड्रिल मशीन के स्पिंडल में कौन सी बियरिंग प्रयोग होती है। ड्रिल मशीन मैंने अभी आपको शुरू में बताया था कई तरह का है, उसके स्पिंडल में भी क्या लगा भाई, उसका स्पिंडल भी तो घूमेगा, तो उसमें भी क्या लगी होगी, बियरिंग लगी होगी। तो कौन सी बियरिंग लगी होती है भाई, ये आपको बताना है। चलिए तो यहाँ पर देखो क्या होगा दोस्त, स्प्लिट बियरिंग होगा। अब जो स्प्लिट बियरिंग है, बुश बियरिंग है, ये कैसा बियरिंग है? तो आप कहोगे ये फ्रिक्शन बियरिंग है। और जो बाल बियरिंग है और रोलर बियरिंग है, ये कैसा बियरिंग है दोस्त? एंटी फ्रिक्शन बियरिंग है। कैसा है? एंटी फ्रिक्शन बियरिंग है। कैसा बियरिंग है? एंटी फ्रिक्शन बियरिंग है। आगे बढ़ते हैं, भारी बियरिंग के लिए जिस बियरिंग का उपयोग किया जाता है वो सामान्यतः होते हैं। ये प्रश्न क्या है आपके लिए दोस्त, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रश्न लगातार किसी न किसी परीक्षा में आपसे पूछा जाता रहता है। भारी बियरिंग के लिए मतलब, मतलब ऐसी जगह जहां पर भारी लोड हो या बड़ी बियरिंग हो या ऐसी मशीन में उपयोग करना हो जहां पर लोड क्या हो, बहुत ज्यादा हो, तो वहां पर हम लोग किस बियरिंग का उपयोग करेंगे? घर्षण बियरिंग तो देखो भाई फ्रिक्शन बियरिंग का तो बिल्कुल नहीं करेंगे, ये तो पहले ही गलत हो गया। अब देखो यहां पर है एंटी फ्रिक्शन बियरिंग। अब एंटी फ्रिक्शन बियरिंग तो है, लेकिन रोलर और बाल बियरिंग भी क्या है, एंटी फ्रिक्शन बियरिंग, यानी कि एंटी फ्रिक्शन बियरिंग को भी वो क्या कर दिया, यहां इन दो ऑप्शन में रख दिया। एंटी फ्रिक्शन बियरिंग को भी यहां इन दोनों ऑप्शन में रख दिया। अब आपको इन्हीं दोनों में से क्या करना है, चूज करना है। ठीक है, चलिए आपको इन्हीं दोनों में से क्या करना है भाई, चुनना है कि कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा, क्योंकि फ्रिक्शन बियरिंग तो होगा नहीं, एंटी फ्रिक्शन तो होगा, लेकिन एंटी फ्रिक्शन के अंदर भी यहाँ पर ऑप्शन दे दिया है रोलर बियरिंग, बॉल बियरिंग। तो आप क्या बताओगे, भारी बियरिंग के लिए जो बियरिंग प्रयोग होता है कौन सा होता है, रोलर बियरिंग। शानदार भाई जन्मेश वर्मा, शानदार, ठीक है। क्या है आपका उत्तर जो है सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा जल्दी करेंगे दोस्त कि टिग वेल्डिंग में परिरक्षण कार्य के लिए कौन सी गैस का क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, यानी कि सील्डिंग, परिरक्षण मतलब सील्डिंग। अब आपको यहाँ पर क्या पता है, जो टिग है भैया, टिग के फुल फॉर्म से समझ जाओ, क्या कहते हैं इसको, tungsten, tungsten inert gas welding. क्या कहते हैं भैया, tungsten inert gas welding. Inert gas यानी कि इसमें क्या किया जाता है, इनर्ट गैस का उपयोग किया जाता है। जैसे कि देखो सिंपल, आप क्या करते हो नॉर्मल वेल्डिंग में, arc welding, normal arc welding में ऑक्साइड बनने से रोकने के लिए आप क्या करते हो, फ्लक्स का उपयोग करते हो। लेकिन यहां पर फ्लक्स का उपयोग नहीं करते, यहां पर हम लोग क्या करते हैं, सील्डिंग गैस। सील्डिंग गैस के रूप में किसका उपयोग किया जाता है, आर्गन का उपयोग किया जाता है। आर्गन का क्या किया जाता है भाई, उपयोग किया जाता है। टिग वेल्डिंग से अगर आपसे और प्रश्न पूछे कि भाई टिग वेल्डिंग कैसा वेल्डिंग है, तो आप कहोगे फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस है। फ्यूजन मतलब भैया संलयन वेल्डिंग प्रोसेस है। कैसा प्रोसेस है, फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस, यानी कि संलयन वेल्डिंग। फ्यूजन वेल्डिंग में भी कौन सा है, तो आप कहोगे आर्क वेल्डिंग, ठीक है। फ्यूजन वेल्डिंग में भी कौन सा है, आर्क वेल्डिंग है। टिग में कौन सा इलेक्ट्रोड, तो टी से इसका भैया कौन सा इलेक्ट्रोड प्रयोग होता है, टंगस्टन इलेक्ट्रोड प्रयोग होता है। कैसा होता है टंगस्टन इलेक्ट्रोड, तो आप कहोगे नॉन कंज्यूमेबल होता है। कैसा होता है भाई, नॉन कंज्यूमेबल आपका ये इलेक्ट्रोड होता है। कैसी करंट का उपयोग कर सकते हो, आप कहोगे एसी या डीसी दोनों का उपयोग कर सकते हो। आप कहोगे जो आर्क वेल्डिंग है उसमें हम लोग किस तरह के ट्रांसफार्मर का उपयोग करोगे, तो आप कहोगे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का उपयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि वेल्डिंग में हमको वोल्टेज लो चाहिए और करंट कैसा चाहिए, हाई चाहिए। तो आप क्या कहोगे, पूछा पूछता है कि आर्क वेल्डिंग में, अब गैस वेल्डिंग में तो ट्रांसफार्मर की भैया आवश्यकता ही नहीं है, गैस वेल्डिंग में क्या है, ट्रांसफार्मर की आवश्यकता ही नहीं है। तो आर्क वेल्डिंग में कैसा जो है ट्रांसफार्मर, तो आप कहोगे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। किसका भैया, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं, ठीक है। एसिटिलीन, यहां पर आर्गन सही कर लो। अब जो ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग होती है उसमें एसिटिलीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और एसिटिलीन का एसिटिलीन का फार्मूला होता है क्या, सी टू एच टू, ठीक है। फलों को पकाने में भी इसी गैस का उपयोग जो है किया जाता है, ठीक है भाई। चलिए बहुत शानदार दोस्त।
सीबीटी वन का क्लास भी कराएंगे भाई, जल्दी शुरू कराएंगे। अगला है देखिए कि हस्तचालित धातु आर्क वेल्डिंग में वेल्ड धातु पर पिघला फ्लक्स जो ठोस बन जाता है वो क्या कहलाता है। देखो भाई, जब आप फ्लक्स का उपयोग करते हो तो फ्लक्स भी क्या होता है, मेल्ट करता है, और वो पिघला ठोस, पिघला फ्लक्स यानी कि मेल्टेड जो मोल्टन फ्लक्स है वो जब सॉलिडिफाई हो जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं भैया, उसे हम लोग बोलते हैं स्लैग। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं स्लैग बोलते हैं। ठीक है भाई, बहुत शानदार। आगे बढ़ते हैं, थर्मिट वेल्डिंग प्रक्रिया में लौह ऑक्साइड यानी कि आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड को किस अनुपात में मिला, मिलाया जाता है। ठीक है, जैसे कि आपको क्या पता है, थर्मिट वेल्डिंग से प्रश्न पूछता है कि थर्मिट वेल्डिंग कैसी वेल्डिंग है, तो आप कहोगे फ्यूजन तो है, फ्यूजन वेल्डिंग तो है, लेकिन इसके अंतर्गत क्या है भाई, इसके अंदर भी रासायनिक, रासायनिक प्रतिक्रिया यानी कि रासायनिक प्रतिक्रिया केमिकल रिएक्शन वेल्डिंग है। ठीक है, रासायनिक प्रतिक्रिया वेल्डिंग, क्योंकि इसमें क्या होती है भाई, इसमें केमिकल रिएक्शन के कारण हम लोग हीट जनरेट कराते हैं और जिससे जो मेल्टेड आयरन है उसका उपयोग करके हम लोग क्या करते हैं, वेल्डिंग करते हैं। अब थर्मिट वेल्डिंग का उपयोग कहां पर किया जाता है, तो आप क्या कहोगे, रेल की पटरियों को जोड़ने में, रेल की पटरियों को जोड़ने में क्या किया जाता है भैया, थर्मिट वेल्डिंग का उपयोग किया जाता है। और इसमें आयरन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का जो अनुपात रहता है वो कितना रहता है, आप कहोगे three is to one, iron ज्यादा एल्यूमिनियम कम। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, टू इज टू वन नहीं होता राजशिवा सिद्धांत भाई, टू इज टू वन नहीं होता, क्या हो जाएगा, थ्री इज टू वन आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस कारक पर वेल्डनीयता निर्भर नहीं करती है, यानी कि जो वेल्डेबिलिटी है किसी भी मेटल की, जो वेल्डेबिलिटी है, वेल्डन क्षमता है या वेल्डन योग्यता है, वो किस पर डिपेंड करेगी, तो आप कहोगे मेल्टिंग पॉइंट पर बिल्कुल, थर्मल एक्सपेंशन पर बिल्कुल, हीट कंडक्टिविटी उसकी कैसी है उस पर। और यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट कहाँ से आ गया भाई, जो वेल्डेबिलिटी है उसका बॉइलिंग पॉइंट से कोई संबंध ही नहीं है। तो यही उत्तर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि जो वेल्डनीयता किस पर निर्भर नहीं करती है, तो आप कहोगे जो इसका क्वथनांक है, जो बॉइलिंग पॉइंट है, उस पर निर्भर नहीं करती है। चलिए अगला है आपका लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कटिंग तरल का कार्य नहीं है। ठीक है, नहीं है यानी कि जो कटिंग फ्लूइड है, कटिंग फ्लूइड है या जिसे आप लोग कूलेंट भी बोलते हो, क्या बोलते हो, कूलेंट भी बोलते हो, किसमें जब आप इसे लेथ वगैरह पर कटिंग करने लगते हो, टर्निंग करने लगते हो, तो देखो व्हाइट कलर का सॉल्यूशन है गिरता रहता है। अगर आप कहीं किसी इंडस्ट्री में गए होगे तो आपने देखा होगा, तो वो क्या है, कटिंग फ्लूइड है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कूलेंट भी बोलते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देखो सिंपल सा जो माइल्ड स्टील है उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कौन सा कूलेंट उपयोग करते हैं? तो आप कहोगे जो सॉल्यूबल ऑयल है उसका उपयोग करते हैं। कास्ट आयरन के लिए किसी भी कूलेंट का उपयोग नहीं करते हैं। जो आपका एल्यूमिनियम या कॉपर है उसके लिए किसका उपयोग करते हैं, केरोसिन ऑयल का उपयोग करते हैं। तो बताओ कौन सा जो कूलेंट का कार्य है वो नहीं है भाई, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आपका, तो ऑप्शन डी यहां पर सही हो जाएगा, चिप्स और उपकरण की सतह को घर्षण को ज्यादा करना। बताओ भाई कूलेंट का काम होता है फ्रिक्शन को ज्यादा करना या फ्रिक्शन को कम करना? तो सिंपल सी बात आप कहोगे कम करना। तो पूछा है कार्य नहीं है, तो भैया यहाँ पे कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, चिप का और उपकरण के सतह से घर्षण को ज्यादा करना, यही वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। ठीक है, बताइए भाई कैसी लगी आपको आज की क्लास। अगर आज की क्लास से कोई डाउट हो तो एक बार जल्दी से 30 सेकंड के अंदर पूछ लीजिए, नहीं तो फिर हम लोग अपनी क्लास को खत्म कर रहे होंगे। ठीक है भाई, चलिए एक बार अगर क्लास अच्छी लगी हो तो सेशन को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। उम्मीद करता हूँ क्लास आपको पसंद आई होगी। कल मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में नए प्रश्नों की एक श्रृंखला के साथ। क्लास से जुड़ने के लिए आपका दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। मैराथन क्लास लाएंगे भैया इस संडे को तो नहीं, अगले को वेल्डिंग की होगी, उसके बाद हम लोग बहुत जल्दी लाएंगे दोस्त। फिटर की मैराथन क्लास बहुत जल्दी लाएंगे, ठीक है, परेशान मत होइए। हाँ, C I T S math class YouTube पर चलेगी भाई, C I T S math class YouTube पर चलेगी जन्मेश वर्मा जी, ठीक है। हाँ, बीच बीच में मैराथन लाते रहेंगे, बिल्कुल दोस्त लाते रहेंगे, ठीक है। चलिए दोस्त आज के लिए इतना ही।